इसरो हासल करवा जरह हुछे वधू एक सिध्धी जी हाँ पाच मी मार्च ना रोज ते सोल माढणी इमारत जितलू उंचू रौकेट लौच करशे पाच मी माचे जियो इमेजिंग सेटलाइट मतलब के जी सेट वन ने श्री हरी कोटा ना सतीश धवन स्पेस सेंटर पर थी लौच करा शे जी जी एसल फी एफ टेन रोकेट थी सेटलाइट लौच करवा माँ शे ते सोल माढणी इमारत जितलू उंचू छे आ ने तेनू बजन 4,2,2,300 किलो शे इस रोप आसे थी मरती विगर तनुसार आ रोकेट पाच मी माचे सांचे पाच कल लागतें तालेस मिनिटे लौच थाशे आ मिशन अढ़ार मिनिट नू हशे मतलब के लौच करया नी अढ़ार मिनिट बाद जी एसल वी एफ टैन रोकेट उपग्रह ने तेनी कक्षा मा स्थापित कर शे जी एसल वी नी आ चाउद मी उडान रह शे आ सेटलाइट द्वरा देश ना कोई पर भागनी रियल टाइम का स्वीर मिडवी शकाशे तो आ सेटलाइट नी जी ओ सिंक्रोनस ट्रांसफर ओर्बिट मा राखवा मा उशे त्यार बाद ओन बोर्ड प्रपेल्शन सिस्टम द्वारा आ सेटलाइट छत्त्रे सजार किलो मीटर नी उचाई बाड़ी तेनी कक्षा मा स्थापित थाई चाशे इसरू अनुसार 226 किलो वजन नो जी सेट वन अब्जवेशन सेटलाइट रह शे खुब जडब थी प्रत्वीनी तस्वीरों ते लेश्री जीसल्वी मा पहली वकट 4 मीटर ना व्यासवाडू पेलोड फाइरिंग लगावमा आव्यू छे ते स्पेस्क्राप्ट माटे एकरते रक्षा कवचनी जेम काम करे छे कोन आकार नू पेलोड फाइरिंग लॉंच दर्म्यान वायू मंडर थी पैदा थनारी एरो डाइनामिक हिटिंग अने दबार थी स्पेस्क्राप्ट ने बचा छे